हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर स्वाति शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सभी? और पहले थोड़ी सी बात कर लूँ आपसे, बता दूँ आपको। पहले तो मैं वो कम्युनिटी पे जो क्वेश्चंस पढ़े हैं उनके आंसर्स दूंगी आपको, और एक और चीज़ आपसे कहूँगी, ये जो history of english litertaure की सीरीज़ है उसका जो सीरीज़ नंबर ट्वेल्व है, ये जो मैंने पूरा एंग्लो सैक्सन एज से आज augustan age में आप लोगों को पढ़ाऊंगी। तो जिन लोगों ने वीडियोस पहले नहीं देखे हैं वो डे वन से स्टार्ट कर लें। इसका सारी प्लेलिस्ट जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वो लिंक जो है वो कॉपीड है तो आप उसमें से देख सकते हैं। जो डे मतलब लेक्चर नंबर वन से लेकर आज के लेक्चर नंबर ट्वेल्व तक, तो पहले पिछला देख लीजिए। दूसरी चीज़ है, यदि आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, आपको मेरा प्रयास किसी सराहनीय लग रहा है, तो प्लीज़ शेयर करने में कंजूसी ना करें, शेयर करते रहें। और अगर शेयर कर दे तो प्लीज़ कमेंट करके बता भी दे कि शेयर जो है वो कर दिया है, अच्छा लगेगा मुझे। और आप लोगों के इतने अच्छे कमेंट्स आते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। जैसे जो लोग, बहुत सारे लोग जो हैं वो मुझे they are sending their love to me, तो thank you very much for your love. जब आप लोग अपने दिल से लिखते हैं we love you ma'am, thank you very much, बहुत बहुत शुक्रिया आपके प्यार के लिए। ऐसे ही प्यार बनाए रखें। और चलिए अब मैं आप लोगों को पहले जो कम्युनिटी पे क्वेश्चंस हमने डाले थे उनके आंसर्स बता देती हूँ। आज पहला क्वेश्चन था, Johnson's discussion of metaphysical poets appear in. तो ये आ, है, वैसे तो देखिए मैंने आपको बताया था लाइव्स ऑफ पोएट्स में है, तो उसमें लाइफ ऑफ काउले में ये दिया गया है, जिसका 15% वोट दिया है, लाइफ ऑफ काउले में है। टर्म मेटाफिजिकल पोएट्स ये अधिकतर लोगों ने गलत दिया है। कल मैंने इस लेक्चर में पढ़ाया भी था कि मेटाफिजिकल पोएट्स जो वर्ड है that was used by doctor Samuel Johnson, और Donne affects metaphysics it was used by Dryden, और इन सबसे पहले विलियम ड्रमोंड ने यूज़ किया था। ये मैंने सारी चीज़ें आप लोगों को क्लियर करी थी। और द मेटाफिजिकल पोएट्स नाम से एक एस्से है जो लिखा है टी एस इलियट ने। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था, मेटाफिजिकल कंसीट क्या है? It's an extended metaphor. और जो कौन सा इनमें से मेटाफिजिकल पोएट नहीं है, तो डन, काउले, वॉगन ये तीनों मेटाफिजिकल पोएट्स हैं। Dryden was not metaphysical poet. तो ये कम्युनिटी के क्वेश्चंस थे जिनका मैंने आंसर आपको दे दिया है। और आज आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पे मैंने लिखा है augustan age और नियो क्लासिकल एज। पहले मैं उसके बारे में आपको बता दूं ये augustan age क्या थी, क्यों थी। augustan age रेस्टोरेशन एज के बाद और पोप की मृत्यु तक का जो समय माना जाता है वो augustan age कहा जाता है। अब augustan age को Augustan age, neo classical age, pseudo classical age, ये सब जो है वो कहा जाता है। वैसा क्यों कहा जाता है? देखिए, ऑगस्टस ऑक्टेवियस सीजर जो कि सीजर का निफ्यू था, उसके समय में ओविड जो और जो बहुत ही वर्जिल, बहुत ही ज़्यादा जो है फेमस जो राइटर्स थे, और उस समय का जो क्लासिकल राइटिंग थी that was of utmost quality, उस क्वालिटी को इस समय के राइटर्स ने इंग्लिश के लिटरेचर में लाने की कोशिश करी, तो इसीलिए इस एज को augustan age कहा जाता है, Augustan age of English literature. Neo classical age, neo classical ये जो ओविड और ये जो मैं आपको बता रही हूँ ओविड है या वर्जिल है, ये जितने भी राइटर्स थे ये क्लासिकल राइटर्स थे। इन क्लासिकल राइटर्स को उन्होंने अपनी राइटिंग में इमिटेट करने की कोशिश करी, तो इसीलिए इस एज को नियो क्लासिकल यानी कि नई क्लासिकल एज भी कहा जाता है। इसी एज को स्यूडो क्लासिकल एज भी कहा जाता है, P S E U D O, pseudo classical age भी कहा जाता है। तो जो स्यूडो क्लासिकल एज है मतलब नकली क्लासिकल एज। अब आप सोच रहे होंगे उसको नकली क्लासिकल एज क्यों कहते हैं? वो इसलिए कहते हैं क्योंकि इन राइटर्स ने उनकी फॉर्म तो कॉपी कर ली, यानी कि उनके लिखने की शैली, मगर उस विषय वस्तु को वो उन्होंने जो है वो कॉपी नहीं कर पाए। इसीलिए ये एज जो है वो सेटायर की और विट की, आयरनी की, इस तरीके की एज थी, बजाय पोइट्री। और इसमें इसमें व्यंग जो है वो ज़्यादा पे, व्यंग पे ज़्यादा जो है वो ध्यान दिया गया एज़ कंपेयर टू जो है वो स्वीट इमोशनल पोएम्स और ऑल that. तो ये एज जो है बहुत ही आर्टिफिशियल एज थी जिसमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करने को कहा गया था। इस एज में नियो क्लासिकल जो मैं आपको बताई थी क्यों कहते हैं, क्योंकि इन्होंने फॉर्म को कॉपी करा, कंटेंट को नहीं। कंटेंट हल्का होता था, फॉर्म बिल्कुल क्लासिकल राइटर्स की तरह होती थी, इसीलिए ये एज कहलाती है स्यूडो क्लासिकल एज। तो यहाँ तक ये मैंने, अब मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा बताती हूँ, इसकी टाइमलाइन के बारे में बता रही हूँ। आज तो इसका इंट्रोडक्शन दे रही हूँ आपको, टाइमलाइन, कॉफ़ी हाउस कल्चर कौन सा रहा है, और उसके बाद कल इसके राइटर्स के बारे में अभी विल डिस्कस अबाउट इट. सबसे पहले 1702 में QUEENANNE जो है वो रानी बनी इंग्लैंड, स्कॉटलैंड एंड आयरलैंड की। और आपको पता है कि 1702 में QUEENANNE का जो शासन था और उसके शासन को आ, कौन सी पोयम में आ, पोप ने जो है सेलिब्रेट करा, ये मैं आपको जो है इसके साथ अभी बाद में later on I will tell you. 1702 में QUEENANNE के गद्दी पर आते ही 1704 में सर जोनाथन स्विफ्ट ने पब्लिश करी the battle of the books and a TALEOFATUB. Swift का जो सेटायर होता था वो काटता हुआ होता था। अगर आपने जो है वर्ड सेटायर का मतलब होता है टीयरिंग द फ्लैश, यानी खाल उधेड़ दो, तो वो जो है ये स्विफ्ट ने बैटल ऑफ द बुक्स की नई और पुरानी आ, जो सोच में बैटल ऑफ द बुक्स के माध्यम से एक जो है, अब आप सोच रहे हैं इस इस एज में मॉक एपिक काफ़ी जोरों पर था। मॉक एपिक, एपिक होता है जिसमें हीरो की कहानियों, हीरो के एडवेंचर्स को बताया जाता है, और मॉक एपिक वो होता है जिसमें इन चीज़ों का मजाक उड़ाया जाता है। तो battle of the books, books के माध्यम से नई और पुरानी मानसिकता के बारे में, हालांकि ये और भी बहुत कुछ चीज़ें हैं, तो बैटल ऑफ द बुक्स और TALEOFATUB सटायर जो है वो स्विफ्ट ने लिख के स्विफ्ट के जो है सटायर्स है। अब 1709 में आया टैटलर। ये टैटलर है क्या, इसके बारे में मैं आपको बताऊं। ये एक पीरियोडिकल है और ये जो है ये किसके द्वारा फाउंड आउट किया गया था? It was founded by Richard Steele. अब मैं आपको इसके बारे में बताऊं क्या है। इस एज में सबसे ज़्यादा जो उभर कर आए वो पीरियोडिकल्स आए। हैंडी जर्नल ऐसे हैंडी जो है वो पेपर्स हुआ करते थे, जो आ, जो उस समय की एक पहचान मान लीजिए कि उस समय की सोसाइटी को बताते हुए हुआ करते थे। 18वीं सेंचुरी में बहुत तेज़ी से कॉफ़ी हाउस कल्चर पनपा। एक ये वर्ड मैं अब यहाँ पे लिख रही हूँ, कॉफ़ी हाउस कल्चर। आप इसे याद रखिएगा कि कॉफ़ी हाउस कल्चर पे देखिए ये वाला पेपर तो पहली बार हो रहा है, लेकिन एलटी में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि कॉफ़ी हाउस कल्चर किस सेंचुरी में फ्लरिश हुआ, तो that it was flourished in eighteen century. ये था क्या कॉफ़ी हाउस कल्चर, इसके बारे में मैं आपको बताती हूँ कि एक एरिस्टोक्रेटिक सोसाइटी जो है, इस समय लंदन की पॉपुलेशन काफ़ी तेज़ी से बढ़ी। एक उनके अंदर एक आ, बहुत इस समय इंग्लैंड की पॉपुलेशन, लंदन के इंग्लैंड की पॉपुलेशन काफ़ी तेज़ी से बढ़ी, इवन पढ़े लिखे लोग काफ़ी ज़्यादा हो गए। तो एक एक पढ़ी लिखी और एक शो ऑफ करने वाली सोसाइटी जो है वो उभर कर आई। ख़ास तौर पे अर्बन जो है सिटी, अर्बन एरिया के लोग जो है वो उभर कर आए। तो एक कॉफ़ी हाउस कल्चर फ्लरिश हुआ जहाँ पर over a cup of coffee लोग जो है डिस्कस किया करते थे पॉलिटिकल पार्टीज़ को। इस समय दो पॉलिटिकल पार्टीज़ उभर कर आई, विग्स एंड टोरीज। वो लोग जो प्यूरिटन एज में राउंड हेड्स <coughs> और केवेलियर्स थे, के जो चार्ल्स वन को मानने वाले केवेलियर्स, और जो है राउंड हेड्स थे जो कि पार्लियामेंट की तरफ थे। एक्सक्यूज मी, पानी पी लूँ। वो आगे चल के दो पार्टीज में बदल गए, विग्स एंड टोरीज पार्टी में वो जो है वो बदल गए। इनके अपने अपने क्लब्स हुआ करते थे जिनमें ये जो है पॉलिटिकल डिस्कशंस हुआ करते थे। विग्स वाले विग्स पार्टी में जाते थे, टोरीज वाले टोरीज के उसमें जाते थे। तो वहाँ पर एक पीरियोडिकल्स जो है, यानी कि सप्ताह में दो बार तीन बार जो है आने वाला पेपर जो है बना, जो उस तत्कालीन समाज के जो कैरेक्टर्स के माध्यम से सोसाइटी को बताता था। तो ये स्पेक्टेटर एक पीरियोडिकल था, यानी कि हफ्ते में तीन बार आने वाला, जो कि सर रिचर्ड स्टील ने जो है वो फाउंड किया था और उन्होंने 1711 में। उसके बाद आ, मेरे ख्याल से मैं 1711 में स्पेक्टेटर का जो है 1711 में तो ये है रिचर्ड स्टील और एडिसन का है ये, ये मैं टेटलर का लिख रही थी। 1709 में टेटलर जो है वो आया, ये भी और ये भी दोनों पीरियोडिकल्स हैं। पहले 1709 के पीरियोडिकल, जो मैं पीरियोडिकल आपको बताया वो तो है पीरियोडिकल है, ये भी 1709 में आया टेटलर। और टेटलर जो है ये सर रिचर्ड स्टील ने तो इसे करा था। उसके बाद 1711 में रिचर्ड स्टील और एडिसन दोनों ने मिलकर स्टार्ट करा था द स्पेक्टेटर। तो टेटलर पीरियोडिकल था पहला, उसके बाद आया था स्पेक्टेटर। स्पेक्टेटर का मतलब ही होता है एक दर्शक। तो जो उस सर रोजर डी कॉवरले इसकी बहुत ही फेमस जो है वो एक फिगर थे, सर रोजर डी कॉवरले। और हर वर्ग में से एक जो है कैरेक्टर जो उस पूरे वर्ग को बताता हुआ हुआ करता था। तो ये इन पीरियोडिकल, ये बहुत तेज़ी से उभरे थे पीरियोडिकल्स, द टेटलर, द स्पेक्टेटर। तो उस एज में पोइट्री पे कम ध्यान दिया गया था, इसमें ज़्यादा ध्यान जो दिया गया था वो प्रोज पे दिया गया था। और अब इसके बारे में भी आपको एक चीज़ बताती हूँ कि एटीन सेंचुरी को कहा गया है is the age of prose and reason. और ये किसने कहा है? मैथ्यू आर्नल्ड ने। ये मैं जो है यहाँ पर लिख देती हूँ कि eighteen century is the age of prose and reason. और ये किसने कहा है? It was called by Matthew Arnold. इस समय कोमल भावनाओं का स्थान जो है वो बिटर सेटायर ने जो है वो ले लिया था। अब 1711 में पोप ने अपना फेमस वर्क लिखा, that was Essay on Criticism. Don't get confused, Essay on Criticism is a poem. Essay on Criticism जो है वो लिखा पोप ने, Essay on Criticism. और आपको पता है Essay on Criticism की एक बहुत फेमस लाइन है जो आगे भी बहुत ज़्यादा जो है वो कोट की जाती है। आ, ये मैं आपको इसके बारे में बताती हूँ, पहले आप लोग यहाँ तक देख लीजिए, और जैसा भी COFFEEHOUSECULTURE वगैरह ये यहाँ तक चीज़ें, क्योंकि आज तो मैं ओवरव्यू दे रही हूँ इस एज का, तो ये देख लीजिएगा कि एसे ऑन क्रिटिसिज्म के बारे में मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको सबको मिटा रही हूँ। एसे ऑन क्रिटिसिज्म की एक बहुत ही फेमस लाइन है, Fools rush in where angels fear to tread. ये लाइन एसे ऑन क्रिटिसिज्म की है जो काफ़ी बार कोट की जाती है। ये इसी पोएम की लाइन है, fools rush in where angels fear to tread, कि जहाँ पर एंजल्स भी जाने से घबराते हैं वह मूर्ख जो है वो चले आते हैं। This is the oft quoted lines, this one of the oft quoted lines. उसके बाद फिर आई, मैंने अभी आपको एक चीज़ बताई थी कि ये एज था मॉक एपिक का। 1712 में आया, 1712 में आया the rape of the lock. The rape of the lock ये पोप का मिनी एप, पहले जो है पोप ने इसे, ये ये मॉक एपिक है। मॉक एपिक का मतलब होता है कि एक मजाक उड़ाता हुआ एपिक। इसमें सारी वो जो भी टेक्निक्स हैं वो एपिक लिखने की यूज़ की गई हैं। इसमें पोप ने हीरोइक कपलेट का यूज़ किया है, यानी कि दो दो लाइन के, दो दो लाइन का जो स्टेंजा है जिसमें आयम्बिक पेंटामीटर यानी कि टेन सिलेबल्स हैं। इसमें हीरो जो है वो उसमें बहुत एडवेंचरस होना चाहिए। इसमें हीरोइन है जिसका नाम है बेलिंडा, और इसमें लड़ाई, हीरो की लड़ाई दिखाई जानी चाहिए। ओहो, पूरा का पूरा माहौल जो है वो अफरा तफरी का हो जाता है जब बेलिंडा का जो बाल है, रेप ऑफ द लॉक का मतलब होता है, rape means insult and lock means बाल, बाल जो है वो काट लिया जाता है। तो उसे जो है इस पे पूरे बाल के काटने पर, बाल की लट को काटने पर पूरा का पूरा एक घमासान युद्ध होना और उस युद्ध पे को जो है बिल्कुल ऐसे ही दिखाना जैसे बैटलफील्ड में दो आर्मीज़ लड़ रही हों, तो एक एपिक का जो है एक मजाक के रूप में दिखाना, that is known as mock epic. 1712 में the rape of the lock लिखा था और ये उस समय दो कैंटोज में आया था, बाद में जो है ये फाइव कैंटोज में आया था। तो ये रेप ऑफ द लॉक ये बहुत ही सेटायरिकल जो है वो रचना है। और उसके बाद आते हैं 1713 पर आते हैं, तो यहाँ तक देख लीजिए, मार्कर लीक कर गया है, तो यहाँ तक आप देख लीजिए। इसके आगे मैं आप लोगों को बताती हूँ। अब 1713 की बात करते हैं तो 1713 में पोप ने लिखा द विंसर फॉरेस्ट।
1713 में ये पोप ने लिखा द विंसर फॉरेस्ट। और अब ये क्यों इम्पोर्टेंट है ये मैं आपको बता रही हूँ, क्योंकि पोप ने, Pope seals the Augustan term. Why? He, uh, Pope seals the Augustan term using the poem to praise Queen Anne's rule as Virgil celebrated Augustus. 1713 में विंसर फॉरेस्ट जो है वो पोप ने लिखा और ऑगस्टन टर्म पे मोहर लगा दी, क्योंकि इस पोएम में उसने बिल्कुल क्वीन एन के शासन को ऐसे ही तारीफ करी है जैसे कि वर्जिल ने सेलिब्रेट करा है ऑगस्टस के रूल को। तो विंसर फॉरेस्ट में ही, अ, he just appreciated the rule of the reign of Queen Anne. तो ऑगस्टस एज को जो है उसने इस पे सील जो है वो लगा दी। तो these are some of the things, और अभी इसके आगे और बताती हूँ मैं आपको। आ, अब सत्रह सौ चौदह में, सत्रह सौ चौदह में, सत्रह सौ चौदह में राजा बने जॉर्ज वन। ये वो राजा थे जिन्हें इंग्लिश बोलनी बिल्कुल भी नहीं आती, बहुत ही कम आती थी, बिल्कुल तो नहीं कहूँगी, बहुत कम जो है वो इन्हें इंग्लिश बोलनी आती थी। और इसके अलावा मैं आपको इसमें भी कहती हूँ कि पोप ने एक इसमें इसी समय लिखा है epistle to Augustus. Epistle to Augustus was written by Pope. ये वर्क है एपिस्टल टू ऑगस्टस, ये पोप ने लिखा है, जैसे कि विंसर फॉरेस्ट था। और ये इसमें जॉर्ज, ये जो पोप ने, ये तो जॉर्ज वन बना है, ये एपिस्टल टू ऑगस्टस ने एड्रेस करा है उसने जॉर्ज सेकंड को, और उसने जो है इसमें एड्रेस करा है, ही एड्रेस जॉर्ज सेकंड। और क्या है जॉर्ज सेकंड को एड्रेस करके ये बताया है कि इस एज की पोइट्री बिल्कुल जो है वो ऐसी ही है जैसी ऑगस्टस ऑक्टेवियस सीजर के समय। तो दो वर्क्स हैं ये, एक, अ, द विंसर फॉरेस्ट और एक है ये एपिस्टल टू ऑगस्टस, जिससे ये पता चलता है कि उस समय पूरे की पूरी जो, अ, कॉपी थी वो किसे किया जा रहा था? AUGUSTAN AGE को कॉपी जो है वो किया जा रहा था। चलिए अब इसके आगे मैं आपको बता दूँ और क्या-क्या घटनाएं जो हैं वो घटी, आप यहाँ तक जो है वो देख लीजिएगा। उसके बाद मैं आपको बताती हूँ इस समय की एक और घटना जो मतलब और क्या-क्या हुआ इस समय पे। ये सारे वो इम्पोर्टेंट, ये रचना किसने लिखी है, कब आई है, ये सारा मैंने आपको इसमें बताया। देखिए ये एज नॉवल की एज थी, इस एज में नॉवेल्स लिखे गए। जैसे इस एज में एपिस्टलरी नॉवेल्स आए। सबसे पहले मैं इसमें आपको बता रही हूँ, देखिए इसमें 1719 का मैं आपको बता रही हूँ, 1719 में आया रॉबिन्सन क्रूसो, किसके द्वारा? By Daniel Defoe. Daniel Defoe के द्वारा लिखा गया रॉबिन्सन क्रूसो। अभी किसी ने मुझसे एक क्वेश्चन पूछा था कि ma'am who is the father of English novel, तो that is Henry Fielding. Fielding को ही माना जाता है। और हालांकि उससे पहले ऐसे लिखने की शुरुआत हो गई थी, but he give the shape to novel. और ऐसा नहीं है नॉवल कोई बहुत, नॉवल एक नया जॉनरा है। नॉवल जो है उसके हमें जो सीड्स हैं वो यूफियस में मिलते हैं, एक प्रोज रोमांस है वो। तो नॉवल एक बहुत पुराना genre, novel is not a new genre, कोई नया जो है वो लिखने का क्षेत्र नहीं है। ये I think ये क्वेश्चन भी मैंने जो है पिछले साल वो जो 2019 में पेपर हुआ था टीजीटी का, उसमें आया था। अब ये मत कहिएगा मैम टीजीटी के क्वेश्चन क्यों कर रही हैं, क्योंकि मुझे नहीं पता ना जूनियर में किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे, इसलिए। अब रॉबिन्सन क्रूसो लिखी डैनियल डीफो ने, ये it's a novel, ये एज थी नॉवल की, मैंने आपको बताया प्रोज एंड रीजन का जो है ये युग था। तो रॉबिन्सन क्रूसो लिखी किसने? डैनियल डीफो ने रॉबिन्सन क्रूसो जो है वो पब्लिश करी। ये एक कहानी है एक जो है आइलैंड पे मरून हुए एक व्यक्ति की, जो काफ़ी लंबे समय तक उस आइलैंड पे रहता है, सर्वाइव करता है। तो रॉबिन्सन क्रूसो की कहानी है। उसके बाद आई, फिर आई 1726 में कौन सी आई? स्विफ्ट की गुलिवर्स ट्रैवल, स्विफ्ट्स गुलिवर्स ट्रैवल। ये जो गुलिवर्स ट्रेवल्स है ना, ये पॉलिटिकल एलिगरी है। गुलिवर्स ट्रेवल्स ये एक पॉलिटिकल एलिगरी है जिसमें अलग-अलग जगह जाके होहम और जो है लिलीपुट, जगह जगह जाकर जो है कि चीज़ों को बारे में बताया है। तो ये एक पॉलिटिकल सटायर है एक आ, जो आया था स्विफ्ट्स का गुलिवर्स ट्रैवल। अब इसके बाद हम इसे यहाँ पर जो है बता दें, एक और जो है 1755 में, अब अपने 1755 में क्या हुआ ये मैं आपको बता रही हूँ।
Dictionary of the English language I, dictionary of the English language, dictionary of the English language आई, जो कि किसने लिखी थी? डॉक्टर सैमुअल जॉनसन। तो डॉक्टर सैमुअल जॉनसन की, जॉनसन ये फिर दोबारा से लेते हैं, डॉक्टर सैमुअल जॉनसन की dictionary of the English language. आज मेरी राइटिंग आपको थोड़ी ख़राब लग रही होगी, हाथ में ना थोड़ा सा यहाँ पे पेन हो रहा है, तो राइटिंग जो है बहुत सड़ी हुई हो रही है, मैं मिटा मिटू के लिख देती हूँ ऐसे, ठीक है। आज क्या हुआ ना, सुबह सुबह ही जो है चोट लग गई, तो उसके बाद जो है वो अभी थोड़ी देर में दवाई ले ली, मगर थोड़ी देर में जो है वो ठीक होगा, तो मतलब रात भर में आराम करके। तो यहाँ तक मैंने आपको एक ओवरव्यू दिया है augustan age और नियो क्लासिकल एज का। ये पॉइंट्स से मैंने आपको बताया, इलेबरेट विद राइटर्स आप लोगों के साथ करूँगी कल। तो आई होप कि आपको वीडियो जो है वो पसंद आया हो, augustan age का एक ओवरव्यू जो है वो आपको पसंद आए। आप किस कम्युनिटी पे कोई भी क्वेश्चन देखते हैं तो उसका आंसर प्लीज़ उससे पहले वीडियो देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा, क्योंकि एक एक नंबर मायने रखता है। Thank you very much, good night, मिलते हैं कल।